अब वो मेरे पास आएगी, मेरे पैर छुएगी, मैं उसे मना करूँगा थोड़ा डॉमिनेट करके देख, रिजर्ट सामने आ जाएगा आएए, आएए, वहीं रुकी रहेंगी क्या, आएए देखा तुम्हें, बातों में कितना बदलाव आ गया आजाओ जितना हो सके अपनी बीवी के सामने अपनी ही तारिफ करना तब तुमारी बीवी जिन्दगी बर तुम्हें बहुत महान मानती रहेगी महान क्या, ऐसी कौनसी बात है जो महान है, कुछ तो कहता हूँ हाँ, दूद, दूद देकर याद आया, कॉलेज में एक आर्टिकल लिखने के लिए कहा था मैंने कविता ही लिख दी, वो कविता क्या थी पता है ऐ दोस्त, तेरा श्रिंगार करूँगा तो आता है मूती, अगर हम कुछ बोलते हैं तो तुझे आता है भुस्सा, हम गुदगुदी करते हैं तो तुझे होती है खुशी मेरी ये कविता सुनकर सारे लड़के लड़किया तालिया बजाने लगे और हसने लगे मर्द को बस मौका मिलना चाहिए, और्टों के सामने अपनी तारीफ करना शुरू कर देते हैं ऐसे वक्त में इनकी सारी महांता को कच्रे के डब्बे में बंद कर देना चाहिए से कविता नहीं बनती हावा निकाल दी अरे पहले मुझे भी लागा चाहिए ये तो खुद पी रही है ये लीजिए अगर तो ने जूटा दूद पिया तो तेरी जिन्दगी भी जूटी हो जाएगी मैं किसी का जूटा दूद नहीं पिता नाराज हो गया सोचकर मनाना मत नहीं तो मजाग बन जाओगी हुक्म सिर्फ तुम्हारा ही चलेगा आग लगा दो चलो सही कहा आपने जूटी चीज नहीं भी नी चाहिए वो सेहत के लिए ठीक नहीं होती सारा दूद भी गई बेशर्म कहीं की पूरा खाली करके सेहत सेहत से याद आया मुझे बच्पन से कोई बीमारी नहीं हुई सच में क्या सच में अरे सर्दी क्या होती है मुझे तो ये भी नहीं पता समझी तुम इसे ही छीखना कहते हैं छीखने के टाइम क्या होता है पता है डिमाग नाक के बाहर आगया ऐसा लगता है सबको सर घूम जाता है अज़ आगया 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 आगय मेरा जूठा किया हुआ दोध नहीं पिया आपने फिर मेरे जूठे होटो को कैसे चुएंगे आप मैं बहुत स्ट्रॉंग हूँ ऐसे बकवास करना क्यों ऐसा छीक ना क्यों कोई बीमारी नहीं है ऐसा क्यों बोलते हैं हाँ मचपन से सारी बीमारियां है मुझे कोई बीमारी नहीं बची पैरलिसिस टीबी पाइल सब कुछ शायद एड्स भी होगा चेक नहीं किया ठीक है गुड़ नाइट आप उस तरफ मुड़कर सोएंगे तो ही ठीक रहेगा गुड़ नाइट मिरी उंगली पसकेल उंगली खाते पाइट झाली दो थे कैसे एक पाइट ऑाइट जो जाए रहेँ है वो विपमारी आपेट पाइट बाहेगा उने हो विपमारी नाइट बाहे वो ग्यद लाक पाइटिया है